हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सबका। मॉडल पेपर नंबर दो आज आपका हो चुका है कंप्लीट। बहुत बढ़िया स्कोर आपने किया होगा और आज एक चीज़ सीखी होगी कि कोई चीज़ अगर अपनी पढ़ी हुई होती है तो वो कैसे एग्जाम में अपने काम आ सकती हैं, यानी रिवीजन है जो बहुत महत्वपूर्ण है। जहाँ भी आप दोहरान कर रहे हैं तो पूरे मनोयोग से वहाँ पर चीज़ों को ऑब्जर्व करते हुए चलना है, याद रखने का प्रयास करते हुए चलना है। आंसर की में जो रीजनिंग वाले प्रश्न हैं उनको समझने का प्रयास करेंगे। बाकी वैसे बहुत ज़्यादा कठिन पेपर है नहीं, तो देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन था, पहला का मतलब पहले से लेकर पांचवें तक के लिए अपने पास निर्देश हैं कि उसका चयन कीजिए जो बाकी अलग, बाकी तीन से अलग है। तो जो सबसे पहला ही पहला था उसमें आपने ये ऑब्जर्व किया होगा, वैसे समझ में आ गया होगा, क्लास में एक बार पहले शायद हमने ये किया था कि इन तीन में कम से कम एक स्वर है और यहाँ पर तो दो हो गए, जैसे यहाँ पर भी दो हो गए, लेकिन ये वाला है इसमें कोई स्वर नहीं है, इस कारण से पहला है उसमें ए सही माना गया है। दूसरा है, दूसरा दूसरा भी आराम से कर लिया होगा सब में, जैसे यहाँ पर डी और ई आता है, जैसे डब्ल्यू के बाद एक्स आता है, ऐसे ही क्यू के बाद आर, टी के बाद यू, ऐसे ही एस टी जे के, लेकिन यहाँ पर यानी कि पहले ऑप्शन में ऐसा नहीं है, एल आना चाहिए था, जे के के बाद आई आ रहा है, इसका मतलब ये है जो गलत है। फिर झील, टैंक, समुद्र और कुआं, यहाँ पर टैंक को अलग माना गया है क्योंकि ये नेचुरल रिसोर्सेज के उदाहरण है तीनों, और ये है जो नहीं है, इस कारण से। और फिर चौथा जो क्वेश्चन था अपना, चौथे में 225, 81, 121 और तिरसठ है जो अलग है, क्योंकि ये है जो 15 का है, जैसे ये 9 का है, ये 11 का है, सभी है जो स्क्वायर है, लेकिन तिरसठ है जो किसी का स्क्वायर नहीं है, यानी कि बी ऑप्शन इसमें सही हो गया। और पांचवें में जैसे यहाँ पर ये मिरर रिफ्लेक्शन बता रखा है, मतलब कि दर्पण प्रतिबिंब है तीनों में, इसमें नहीं है, यानी कि ये अलग हो गया। और ये प्रश्न था अपना, सत्रह व्यक्तियों की पंक्ति में जब रवि को तीन स्थान बाईं ओर सरकाया गया तो वह बाईं ओर से छठा हो गया, तो पंक्ति के दाईं ओर उसकी शुरुआती स्थिति क्या थी? तो यहाँ पर आपको ये थोड़ी सावधानी रखनी है, जैसे अब ये हम मान लेते हैं जैसे ये बाईं तरफ है और ये दाईं तरफ है, यहाँ पर उसकी लोकेशन है वो चेंज होती है, ये आपको सावधानी रखनी है। चेंज होने के बाद वह छठा हो गया, बाईं ओर से छठा हो गया, मतलब पहले उसकी लोकेशन है जो अलग थी, चेंज होने के बाद फिर वो छठे स्थान पे आया, मतलब ये जैसे तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा, ये सिक्स नंबर मान सकते हैं ये बाईं तरफ से, लेकिन वो तीन स्थान खिसकाया गया था, इसका मतलब हो गया कि पहले है जो वो इस जगह पे था, तो इसका मतलब क्या हो गया, छह के बाद ये सात, आठ और नौ हो गया। तो वहां पर हम बात करेंगे कि आठ जने इधर बच गए, नौ और आठ हो गया सत्रह टोटल, तो आठ जने इधर बच गए, उस साइड से भी उसका जो स्थान है वो कौन सा आएगा, नौवां आएगा, यानी कि इसमें डी ऑप्शन आपका सही होना चाहिए था।
सातवां क्वेश्चन था और सातवें क्वेश्चन में हमसे पूछा गया पी क्यू आर टी ने एक परीक्षा दी, परिणामों के अनुसार क्यू के तुरंत बाद पी था, यानी कि क्यू है उससे कम नंबर लाया पी, पर पी के बाद कोई नहीं, इसका मतलब हो गया कि पी है जो सबसे लास्ट रैंक पे है, ये आपको ध्यान रखना है। और देख लेते हैं, आर आगे था क्यू से, आर आगे था क्यू से, ठीक है, आर आगे था क्यू से, पर टी के बराबर अंक नहीं ला सका, यानी कि सबसे ऊपर है जो कौन आ गया, टी आ गया। द्वितीय सर्वश्रेष्ठ अंक किसने प्राप्त किए, तो कौन आ गया है, आर आ गया, मतलब डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। यह टेक्निक आपको बता रखी है, इस तरह से जमाना है, कोई भी प्रश्न हो, चाहे चाहे जैसा प्रश्न हो, अगर उसमें कम ज़्यादा वाला मामला है तो फिर उसमें ज़्यादा वाले को आपको ऊपर की तरफ रखना है और कम वाले को नीचे की तरफ, और उससे मनोवैज्ञानिक रूप से थोड़ी मदद मिलती है, एग्जाम में प्रश्न सही होने की संभावना बढ़ जाती है। आगे है ए भाई है डी का, डी पिता है बी का, बी तथा सी बहनें हैं, सी का ऐसे क्या संबंध है ये पूछा गया है। तो ए भाई है डी का, यानी कि ए और डी है वो आपस में क्या है, भाई है। फिर क्या है, डी पिता है बी का, यहाँ पर बी का पिता है मतलब बी यहाँ लिखेंगे। बी तथा सी बहनें हैं, ये सी है जो और इसकी बहन है, ठीक है। सी का ए से रिलेशन, सी का ए से रिलेशन, तो बिल्कुल बहन है मतलब वो हो गई काका भतीजी वाला रिलेशन। रवि अपने भाई से तीन साल छोटा है, उसकी बहन के जन्म के वक्त उसके पिताजी की उम्र अट्ठाईस साल थी, माता की उम्र छब्बीस साल। उसकी बहन चार साल की थी जब उसके भाई का जन्म हुआ, तो तीन साल छोटा वो है, चार साल की बहन है, ठीक है, और अट्ठाईस साल ये है। तो यहाँ पर पूछा गया है रवि के जन्म के समय पिता की उम्र क्या थी, तो अट्ठाईस और तीन और चार साल पैंतीस, यानी कि आंसर आना चाहिए अपना पैंतीस वर्ष, यानी कि सी वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, मैं सड़क पर प्रातःकाल सूर्य की ओर मुँह करके चल रहा था, कुछ समय पश्चात बाईं ओर मुड़ गया, फिर मैं दाईं ओर मुड़ गया, अंत में किस दिशा की ओर चल रहा था। ऐसे सवाल में आपको क्या करना है, जैसे ये कह रहा है कि मैं सड़क पर सूर्य की ओर मुँह करके चल रहा था, तो ऐसे जब हम डायग्राम बनाएँगे, इसको हमने मान लिया पूर्व, इसको मान लिया उत्तर, इसी के आधार पर जो दिशाएँ हम बनाते हैं, ठीक है। अब वो प्रातःकाल सूर्य की ओर मुँह कर रहा मतलब इस तरफ चल रहा है। अब सबसे पहले क्या करना है, उसको कुछ समय पश्चात बाईं ओर, बाईं ओर का मतलब हो गया इस तरफ मुड़ गया, अब उसकी लोकेशन ये हो गई। फिर मैं दाईं ओर मुड़ गया, फिर दाईं, दाईं का मतलब ये हो गया, मतलब इस तरफ मुड़ना है। अंत में किस दिशा की ओर चल रहा है, तो वापस से जो आंसर है वो आना चाहिए उसका पूर्व आना चाहिए, यानी कि दसवें में आंसर हो जाएगा आपका बी।
ग्यारहवां क्वेश्चन था, मैं पश्चिम की ओर मुँह करके चल रहा हूँ, फिर नब्बे डिग्री घड़ी की सुई की दिशा के अनुसार घुमा, एक सौ पैंतीस घड़ी की सुई के विपरीत घुमा, बताओ अब मैं किस दिशा में जा रहा हूँ। अब यहाँ पर हमें देखना है, सबसे पहले तो पश्चिम की ओर मुख करके खड़ा है, तो यहाँ पर इस तरह जब बनाएँगे तो उसकी जो लोकेशन है वो आएगी ये। और फिर 90 डिग्री घड़ी की सुई के अनुसार घुमा, 90 डिग्री घूमने का मतलब हो गया एक तरीके से एक समकोण, यानी कि उसकी लोकेशन अब हो गई ये वाली। फिर क्या है, तथा 135 डिग्री घड़ी की सुई के विपरीत घुमा। अब 135 डिग्री घड़ी की सुई के विपरीत मतलब 90 और ये 45 डिग्री और तो 135 हो गए। अब उसकी जो लोकेशन है वो आ गई ये वाली। अब बताओ किस दिशा में देख रहा हूँ, तो जब इसको हम देखेंगे तो यहाँ पर जो सही आंसर आना चाहिए अपना वो आएगा, ये तो हो गया दक्षिण और ये हो गया पश्चिम, तो दक्षिण पश्चिम यानी कि पहला ही ऑप्शन है जो आपका सही हो जाएगा। यहाँ पर मैंने दिशाओं के नाम नहीं लिखे थे, लेकिन हम ऐसे समझ सकते हैं ये पूर्व है ये उत्तर है। अभी एक डायग्राम बनाया था उसके आधार पर इस तरह से ये बन जाएगी दिशाएं। नेक्स्ट स्टूडेंट को रुटेडोस लिखा जाता है, तो कौन से शब्द को सांकेतिक भाषा में ये लिखा जाएगा। यहाँ स्टूडेंट और इसमें क्या है, तो जैसे स्टूडेंट है उसमें एस आर दे रखा है तो आर एस हो गया एक तरीके से, यहाँ पर आर एस हो गया और टी यू हो गया, फिर यू, हाँ टी यू हो गया कुल मिला के। डी के बाद ई है, वापस एक प्लस एक माइनस वाला नियम इसमें लग रहा है। तो यहाँ पर एक शब्द लिखा हुआ देखो स्कॉलर, स्कॉलर में क्या है आर एस, बिल्कुल जैसे यहाँ पर ये अगर हम मान लें कि ये है ना, ये तो जैसे यहाँ पर क्योंकि थोड़ा प्रश्न को उल्टा दिमाग उल्टा लगा दिया एग्जामिनर ने, हम ज़्यादातर ऐसे करते हैं कि ये दे दिया और इसका कोड ये है, तो और वापस ये सब दे दिया और इसका कोड हमें ढूंढना होता था तो हम ये है जो ढूंढते थे। अब यहाँ पर क्या कर दिया, ये जो शब्द है वो ही पूछ लिया गया है कि शब्द कौन सा बनेगा, तो इससे थोड़ा सा रिवर्स स्टाइल में काम करना पड़ेगा आपको। जैसे यहाँ पर एस आर दे रखा है तो यहाँ आर एस देखना पड़ेगा हमें, फिर सी डी हो गया, फिर जी एच हो गया, ओ पी हो गया, के एल हो गया, ए बी हो गया और क्यू आर, मतलब एक प्लस और एक माइनस, ये वाला नियम लगा के और इसमें आंसर आ जाएगा पहला ऑप्शन। आगे है गार्डन को सांकेतिक भाषा में लिखा जाए बत्तीस सत्तावन चौसठ, वाटर को लिखा जाए बानवे एक सौ पैंसठ तब वार्डन को लिखा जाएगा। तो इसमें डब्ल्यू ए है, इसमें नाइन टू आ रहा है, इसमें डब्ल्यू ए है, इसमें नाइन टू आ रहा है, मतलब बी ऑप्शन है जो इसमें पूरा है जो आप देख लेंगे इसे, ये इन्हीं शब्दों से मिलकर बन रहा है। बाकी जो सही होना चाहिए वो तेरहवें में बी वाला ऑप्शन होना चाहिए। नेक्स्ट फोर्टीन टू एटीन जो इंस्ट्रक्शन है वो देख लीजिए। छह व्यक्ति A B C D E है वो क्या कर रहे हैं, एक मेज के चारों तरफ केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं, वे एक दूसरे के ठीक विपरीत बैठे हैं। ये विपरीत बैठे वाली लाइन समझ में नहीं आ रही, लेकिन जब हम फोटो बनाएँगे तो पूरा क्लियर आ जाएगा हमें। चलो बात करते हैं। एक ये जैसे मान लो कि टेबल है और जने कितने हैं, ये A B C D F मतलब कि छह हो गए। एक, दो, तीन, चार हम्म पाँच और ये छह, टोटल छह जने हो गए। और इनका मुँह है जो सबका केंद्र की ओर है। चित्र बनाने में थोड़ा सा बढ़िया नहीं बनेगा, लेकिन प्रश्न को समझना आपने। सबसे पहला सी बैठा ए तथा एफ़ के बीच बीच में। तो चलो इसी को सी मान लेते हैं। ये सी है अपना, और किन के बीच में बैठा है? एक तो ए बैठा है और एक एफ़ बैठा है, इन दोनों के बीच में बैठा है। इसके बाद बी बैठा है ई के दो स्थान दाईं ओर। ई के दो स्थान दाईं ओर आपको देखना है। बी, ई के दो स्थान दाईं ओर का मतलब हो गया, हाँ, इन तीन में से कहीं एक जगह हम ई को बिठा देते हैं, जैसे ये ई बैठा है। अब वाक्य को ई के दो स्थान दाईं ओर, यह जो सामने देख रहा है, और अब जगह ही नहीं बची है, एक कुल मिला के जगह छोड़ के लिखेंगे तो यहाँ पर आ जाना चाहिए बी, और जो बच गया है वहाँ आना चाहिए डी। अभी देख लेते हैं आंसर सही होता है नहीं होता है। डी बैठा है एफ़ के दो स्थान बाईं ओर, एफ गोल मेज के चारों ओर केंद्र की तरफ़ मुँह करके बैठे हैं। चलो जब भी जैसे सवाल दे रखा है उनको हल करते हैं। डी और एफ में भी दो स्थान का अंतर होना चाहिए, डी और एफ में दो स्थान का अंतर होना चाहिए, डी और एफ में दो स्थान का अंतर है, लेकिन ये दाएँ बाएँ शायद तक इन्होंने गलत लिख रखा है, या फिर कहीं ना कहीं मेरे से चित्र है जो गलत बन गया है, तो देखते हैं अभी क्या होता है। देखें किन दो व्यक्तियों के बीच में डी बैठा है। डी है जो ई और बी के बीच में बैठा है, ई और बी के बीच में मतलब कि चौदहवें में सी आना चाहिए। और ए के ठीक सामने कौन बैठा है, अच्छा ऐसे भी देखना है, एक के ठीक सामने कौन बैठा है, तो हमने वो ध्यान नहीं दिया था, तो कोई भी एक के ठीक सामने का पता कैसे चला सकते हैं, इसको कर देते हैं उक्त में से कोई नहीं, यानी कि पंद्रहवा है उसमें डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें अगर के ठीक सामने यहाँ बी थोड़ा सा अगर होता तो बी सही कर सकते थे, लेकिन बी ऑप्शन नहीं है तो छोड़ देते हैं। सोलहवां सोलहवां क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक का सीधे हाथ का पहला पड़ोसी है? एक का सीधे हाथ का पहला पड़ोसी, एक इधर गया, एक का सीधे हाथ का पहला पड़ोसी सी आएगा, एक का सीधे हाथ का पहला पड़ोसी, यानी कि ऑप्शन बी सही है और ऑप्शन के अंदर जो आंसर है वो सी है। ये थोड़ा एग्जाम में कभी कभी कंफ्यूजन रहता है तो इसका ध्यान रखना है। सत्रह नंबर देखिए, इनमें से कौन ई की सीध में ठीक विपरीत बैठा है? ई की सीध में ठीक विपरीत, हम्म ये एफ, यानी ए ऑप्शन सही हो जाएगा। एफ़ किन दो लोगों के मध्य बैठा है? सी और बी के बीच में बैठा है, यानी कि डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। एक बार वापस से डायग्राम बना लेना ये, या फिर अगर आपने कर लिया है तो फिर तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा डायग्राम बनाने में यहाँ पर मैंने जो बनाया है उसमें और यहाँ जो लैंग्वेज है उसमें थोड़ा सा कॉम्बिनेशन कम लग रहा है तो एक बार इसको वापस से चेक कर लेना, नहीं तो क्लास में ज़रूर इसको वापस देखेंगे। आगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीसवें क्वेश्चन में हमसे पूछा है एक पैटर्न और पैटर्न में यहाँ पर क्या आना चाहिए, तो ये किससे संबंधित है इन तीन चार पाँच छः में से ये देखना हमें। तो यहाँ पर ऐसे पैटर्न लगा रखा है, जैसे चौंतीस है तो छः को छः से गुणा करके और माइनस कर रखा है दो, तो छतरंग हो गए छत्तीस में से दो गए तो चौंतीस आ गए। ऐसे ही फिर यहाँ पर छः की, यहाँ छः इंटू छः के बजाय आठ कर दिए तो आठ छंग अड़चास माइनस कर दिए दो तो हो गए फोर्टी सिक्स। फिर कर दिए यहाँ यहाँ छः थे फिर आठ हुए तो फिर अब यहाँ छः इंटू दस कर दिए, छः इंटू दस मतलब हो गए साठ माइनस दो करेंगे तो अट्ठावन, यानी कि ये छः से थोड़ा सा कनेक्ट है। और ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन था। यहाँ एक चार पाँच छः सात सात का स्क्वायर दे दिया, इधर चार दो छः सात आठ आठ का स्क्वायर दे दिया, तो यहाँ तेरह का स्क्वायर है तो पाँच और तीन आठ और पाँच, यानी कि ऑप्शन होना चाहिए डी। हाँ, गांव सोपुरा तहसील सोयपुर, ये चीज़ें आपको ऐसे देखनी है। सबसे पहले आना चाहिए दो, उसके बाद आना चाहिए तीन, और उसके बाद ये तीनों में देखेंगे तो उसके बाद आना चाहिए चार, फिर आना चाहिए, नहीं ये गलत दे रखा है, लास्ट में एक आना चाहिए, एक एक ही ऑप्शन में आ रहा है डी वाले ऑप्शन में, और डी वाला ऑप्शन ही आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू नंबर पे देखिए, सूची, विषय वस्तु, शीर्षक, पाठ और प्रस्तावना। तो ऐसे प्रश्नों में थोड़ी सी सावधानी रखनी होती है हमें। जैसे सबसे पहले होती है प्रस्तावना, अब चेक करेंगे यहाँ तो पाँच है जो दो में ही आ रहा केवल, यानी कि ये उत्तर नहीं हो सकता, ये भी उत्तर नहीं हो सकता। अब लास्ट वाले को देख के भी हम चाहें तो समझ सकते हैं आराम से कि दो और तीन में से कौन सा पहले आना चाहिए, कौन सा बाद में आना चाहिए। जैसे दो और तीन में विषय वस्तु और शीर्षक, तो शीर्षक पहले आना चाहिए, विषय वस्तु बाद में आनी चाहिए, मतलब दो जिसमें लास्ट में है वो सही हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन है जो यहाँ पर बाईसवें में सही है। और मतलब क्या हो गया, सबसे पहले हो गई प्रस्तावना, फिर सूची, पाठ, शीर्षक और विषय वस्तु, लास्ट में विषय वस्तु आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर पाँच, पाँच का मतलब हो गया प्रस्तावना, फिर एक, एक का मतलब हो गया सूची, उसके बाद चार, चार का मतलब हो गया पाठ, फिर शीर्षक और फिर विषय वस्तु, जो पढ़ना है वो।
तेईसवां क्वेश्चन पहले हल किए हुए हैं सारे तो फिर ज़्यादा समस्या तो आएगी नहीं। और यहाँ पर भी हम अगर देखें इसे तो सबसे पहले आना चाहिए कपड़ा, ऊन, कोट, सूत, भेड़, पाँच आना चाहिए पहले। तो ये दोनों आंसर नहीं हो सकते, इन दोनों में से ही कोई एक आ, सही आंसर है। अब यहाँ पर लास्ट में तीन आएगा, ये भी फाइनल दे रखा, मतलब कोट बन जाएगा लास्ट में। अब उससे जस्ट पहले एक आएगा या चार आएगा, ये देख लेते हैं। कपड़ा और सूत में से पहले सूत पहले आना चाहिए, मतलब कि ये वाला ऑप्शन है जो सही हो जाएगा। एक बाद में आना चाहिए, मतलब कपड़ा बाद में आना चाहिए। आगे है पेड़ पौधा, फर्नीचर, बीज और लकड़ी। तो देखने पर ही पता चल रहा है कि चार है जो सबसे पहले आना चाहिए, यानी कि चौबीसवां है उसमें भी पहला और दूसरा उत्तर नहीं होगा, इन दोनों में से कोई एक उत्तर होगा। तो देखते हैं तीन और पाँच में से कौन सा, फर्नीचर और लकड़ी, तो फर्नीचर बाद में बनेगा, यानी कि बी ऑप्शन इसमें सही है। घर, विश्वविद्यालय, महाविद्यालय, विद्यालय, तो बढ़िया प्रश्न है। और देखते हैं सबसे पहले आना चाहिए घर, है ना, तो घर आना चाहिए, मतलब एक सबसे पहले आएगा, यानी डी ऑप्शन इसका उत्तर कभी भी नहीं हो सकता। जस्ट विद्यालय आना चाहिए, एक के बाद चार, एक ही ऑप्शन आ रहा है सी, यानी कि ये सही उत्तर है। छब्बीस से तीस में नीचे दिए गए उचित निष्कर्ष चुनना है। ए बी सी डी दे रखी है और अरुण कलाकार हैं, अरुण क्या है, कलाकार है, चलो ठीक बात। फिर क्या देखा, कलाकार सुंदर होते हैं, यानी कि अरुण क्या है, सुंदर है। अरुण सुंदर नहीं है, गलत है। सारे सुंदर लोग कलाकार, अरुण सुंदर है, यानी कि सी वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि अरुण कलाकार है। अब कलाकार सुंदर होते हैं, मतलब अरुण भी ऑटोमेटिक सुंदर हो जाएगा। बढ़िया शानदार क्वेश्चन है। सब शिक्षक पिता हैं, तो यहाँ हो गया शिक्षक और ये हो गया पिता। सब लड़के शिक्षक हैं और लड़के, तो एक तरीके से लड़के हैं जो पिता भी होंगे। कुछ पिता लड़के हैं, कुछ शिक्षक लड़के हैं, कोई लड़का पिता नहीं है, सभी लड़के पिता हैं, क्योंकि शिक्षक पिता हैं, सभी शिक्षक, सब शिक्षक है जो पिता हैं और सब लड़के शिक्षक हैं। सब लड़के शिक्षक हैं, सब शिक्षक पिता हैं, यानी कि सब लड़के पिता हैं। तो लास्ट वाला यानी कि डी वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। सभी साइकिलें दो पहिया वाहन है, ठीक है। कुछ दो पहिया वाहन कारें हैं, यानी कि कुछ कारें साइकिलें हैं, यहाँ पर देखना पड़ेगा हमें। सभी साइकिलें कारें हैं, सभी तो नहीं है सही, सभी कारें साइकिलें नहीं हैं, हाँ ये बात ठीक है। कुछ ही कारें हैं जो साइकिलें हैं, यानी कि जो सी वाला ऑप्शन है वो आपका इसमें अट्ठाईसवें में सही हो जाएगा।
नेक्स्ट है कथन, सभी लकड़ी के टुकड़े जहाज़ हैं। सभी जहाज़ नाव है, यानी सभी लकड़ी के टुकड़े नाव हैं। इस तरह से यहाँ ऑप्शन अगर आएगा तो उसको हम सही मान सकते हैं। सभी लकड़ी के टुकड़े नाव हैं, ये पहले ही सही हो जाएगा, क्योंकि देखो सभी लकड़ी के टुकड़े, लकड़ी के टुकड़े की बात हो रही है, वो क्या है, जहाज़ है। अब सभी जहाज़ है जो क्या है, नाव है, इसका मतलब लकड़ी के टुकड़े क्या हो गए, नाव हो गए। तो पहला ही ऑप्शन इसमें सही है। नेक्स्ट है, सभी बच्चे कुर्सियाँ हैं, सभी बिल्लियाँ बच्चे हैं, तो सभी बिल्लियाँ कुर्सियाँ हो जाएगी। इस तरह से इसमें आंसर हमें देखना रहेगा। सभी बच्चे कुर्सियाँ, फिर सभी बिल्लियाँ बच्चे, तो बिल्लियाँ कुर्सियाँ, बिल्लियाँ कुर्सियाँ होना चाहिए। कुछ ये गलत है, कुछ गलत है, कोई गलत है, सभी बिल्लियाँ कुर्सियाँ, यानी कि डी वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। एक व्यक्ति की ओर इंगित करते हुए अरुणा ने कहा, यह मेरी बहन के भाई के पिता का इकलौता लड़का है, तो उसका संबंध क्या होगा। तो इसके लिए डायग्राम कैसे बनाना है, क्या है, वो पूरा आपको बता रखा है। यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे अरुणा ने, जैसे मान लीजिए ये रही अरुणा और ये कोई व्यक्ति है उसके बारे में वो बात कर रही है, यह मेरी बहन के भाई, तो अरुणा की एक बहन हो गई, ये बी मान लेते हैं, और उसका ये भाई हो गया, कुल मिला के ये तीनों भाई बहन हो गए, ऐसे हमें ध्यान रखना है। पिता मतलब ये पिता का इकलौता लड़का है, क्या ये एक भाई है, कुल मिला के यहाँ तो कुछ ज़्यादा सोचने का काम ही नहीं है, आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट है, यदि टीना की माँ उदय की माँ की बेटी है तो उदय का टीना से क्या संबंध है, ये पूछा गया है बत्तीसवें में। तो यहाँ पर भी डायग्राम बना सकते हैं हम। यदि टीना की माँ, तो यहाँ हम लिख लेंगे, ये नाम आ गया टीना, ये हो गई माँ। उदय की माँ, यहाँ पर है उदय और उसकी ये है माँ और उसकी बेटी है, इसका मतलब उदय है जो क्या हो गया, यहाँ पर मामा जी हो गए, बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि टीना की माँ और उदय दोनों भाई बहन है, उनकी माँ एक ही है, यानी कि टीना की मम्मी का भाई, यानी कि टीना का क्या हो गया, मामा। नेक्स्ट है आठ एकदम छः हो परंतु बाद में पाँच नहीं हो, ये पूछा गया है। तो देखते हैं इसमें क्रम में कितने आठ ऐसे हैं जिनके एकदम पहले छह हो परंतु बाद में पाँच नहीं हो। तो पहले तो आप आइडेंटिफाई कीजिए आठ को, जस्ट आठ को आइडेंटिफाई किया और नेक्स्ट पाँच आ गए तो फिर क्रॉस कर दीजिए, आठ के बाद पाँच है तो क्रॉस कर दीजिए, आठ के बाद एक है, ये हो गया एक, पहले छः है बाद में पाँच नहीं है, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, नहीं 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 नहीं, ये गलत लगा दिया हमने। पहले छः है, बाद में पाँच नहीं होना चाहिए। अब एक का ठेका नहीं है मतलब ये दो हो गए यहाँ पर। एक है यहाँ पर आठ के बाद एक आ रहा है, ये इधर छः है, इसका मतलब ये हो जाएगा। आठ के बाद पाँच आ गए तो नहीं है। तो इसका मतलब हो गया तीन बार, एक, दो और तीन बार आठ ऐसे आए हैं जिनके पहले छह हैं लेकिन बाद में पाँच नहीं है। आंसर आना चाहिए आपका तैतीस में डी वाला ऑप्शन। चौंतीस से अड़तीस के लिए निर्देश हैं कि एक है जो अलग है उसको छांटिए। तो नारंगी, लाल और हरा ये सब रंग हैं। घोंगा, मगरमच्छ, केंचुआ और खरगोश ये सब है जो रेंगते हैं और खरगोश है जो दौड़ता है। कैरम, शतरंज, लूडो और पोलो। तो कैरम, शतरंज और लूडो आप घर पे बैठ के खेल सकते हो, मतलब इंडोर गेम है ये। पोलो के लिए आपको मैदान में जाना पड़ेगा, यानी कि आउटडोर गेम है। सितारा, सूर्य, विश्व, चाँद, कुल मिला के विश्व से ये तीनों जो अलग हो गए। घी, दूध, दही और चीज, उसको तो लगता है कि चीज, ये क्वेश्चन आया था कहीं क्लास में हमने देखा था, तो उस समय समझाया भी था बहुत अच्छे से। कुल मिलाकर मैंने इसको सही बता दिया, सही नहीं बताना है इसको, तो समझना है कि ये है जो क्या है। देखो घी, चीज और दही ये तीनों हैं जो बनते हैं किससे, दूध से। इसका मतलब कि ये जो मूलभूत इकाई हो गया एक तरीके से, और ये इससे बनने वाली चीजें हो गई। चीज है जो एक डेयरी प्रोडक्ट है ना, ऐसे याद रखना है। बिल्ली, चूहे तथा जानवर में कौन सा संबंध बताएगा, तो ये बिल्ली है और ये चूहे हैं और ये जानवर है, मतलब ए वाला ऑप्शन ही सही है। यहाँ पर कौन सा है जो सही है नहीं है देखते हैं। हाँ इसमें पहला ही ऑप्शन सही है। इस आधार पर देखो एक आठ सात नौ, ऐसे ही एक आठ सात नौ, एक आठ सात नौ, मतलब ये चार अंक हैं जो आगे पीछे होके यहाँ पर आठ नहीं आ रहा, छह आ रहा है इसकी जगह। एक सौ चौवालीस, एक सौ एक सौ चौवालीस होता है, स्क्वायर होता है, ये स्क्वायर होता है, ये स्क्वायर होता है। यहाँ क्या एट्टी वन होता है टोटल तो स्क्वायर होता है। एक सौ इक्यासी है जो किसी का स्क्वायर नहीं होता, मतलब डी वाला ऑप्शन इसमें सही है। और नेक्स्ट है, नेक्स्ट बहुत सरल सवाल है, तीन और एक चार और एक पाँच, तो लास्ट में जोड़ लिखा हुआ है, सात और दो नौ, सात और दो नौ, सात तीन दस एक ग्यारह, यहाँ ग्यारह नहीं है, मतलब ये बी वाला ऑप्शन है जो सही उत्तर है। नेक्स्ट है आठ सत्ताईस एक सौ पच्चीस दो सोलह तीन सौ तैंतालीस पाँच सौ बारह एक हजार नौ तेरह सौ इकतीस, यानी कि फोर्टी थ्री है, उसमें थोड़ा सा आपको सोचने का मौका चाहिए होगा निश्चित रूप से। और जैसे आठ का देखें हम तो दो का क्यूब होता है, ये तीन का क्यूब होता है, फिर ये पाँच का क्यूब होता है, छः का क्यूब होता है, सात और हाँ ठीक है। तो यहाँ पर एक हज़ार नौ किसी का क्यूब नहीं है, मतलब ये डी वाला ऑप्शन है जो घन नहीं है, बाकी सब है जो संख्याएँ घन संख्याएँ हैं। और चौवालीस में देखते हैं, चौवालीस में चौवालीस में सोलह हैं, चौंसठ भी इक्यासी, छः सौ पच्चीस सब हैं तो फिर थोड़ा और स्पेशल देखते हैं इसमें क्या है। सोलह को हम क्या लिख सकते हैं? दो इंटू दो दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह मतलब दो की घात चार लिख सकते हैं। ये सेम नियम है जो सब में लागू होगा। जैसे यहाँ पर 81 है 81 को हम लिखेंगे तो तीन इंटू तीन इंटू तीन इंटू तीन तीन तेरी नौ नौ तेरी सत्ताईस और सत्ताईस को तीन से गुणा करेंगे तो 81 आएगा। ऐसे ही छह सौ पच्चीस है तो इसमें पाँच आ जाएगा। पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच। कुल मिला के ये कोई एक संख्या जैसे दो है, दो का स्क्वायर क्या होता है? चार इंटू चार कर दो। यहाँ पाँच का स्क्वायर क्या होता है? पच्चीस इंटू पच्चीस कर दो। फिर यहाँ तीन का स्क्वायर क्या होता है? नौ इंटू नौ कर दो। ये तीनों है जो स्क्वायर से गुना हो रहे हैं, लेकिन चौंसठ में ऐसा नहीं है। चौंसठ में अगर हम हल करना चाहें जैसे तो सोलह को सोलह से चार चौक सोलह है तो सोलह को सोलह से गुना करेंगे तो चौंसठ नहीं आएगा। यहाँ पर बी ऑप्शन है जो लगे। हालाँकि टफ क्वेश्चन कहा जा सकता है, एग्ज़ाम में जब आएगा तो फटाफट से देखते ही इसे लगता है कि सभी है जो इस रेंज में है, लेकिन ये है जो गलत है बी वाला ऑप्शन। आठ इंटू चार माइनस नौ भाजक तीन प्लस एक का सही मूल्य। तो यहाँ क्या करना है हमें? आ, सबसे पहले जैसे भाजक हैं मतलब नौ में तीन का भाग देंगे तो तीन आ जाएगा। तो आठ इंटू चार यानी आठ चौक बत्तीस सीधा लिख देते हैं। और माइनस तीन प्लस एक है तो माइनस तीन करेंगे तो बत्तीस में से तीन अगर चले गए तो अपने पास हो गए उनतीस और प्लस कर लेंगे एक यानी कि तीस यानी कि डी ऑप्शन इसमें सही आना चाहिए। छियालीस से पचास में हमें निष्कर्ष देखने हैं देखते हैं चलो। हम्म ऑप्शन यहाँ पर देखने हैं अपने को। तो छियालीसवां क्वेश्चन और छियालीसवें क्वेश्चन में क्या करना है जो देखते हैं। कुछ मेजे टेंट हैं, ये हो गया मेजे और ये क्या है, टेंट है। कुछ टेंट नदी हैं, कुछ टेंट हैं जो क्या है, नदी है। सभी नदियाँ तालाब हैं, सभी नदियाँ क्या हैं, ये लास्ट वाला जो बना है वो बन गया तालाब का चित्र। अब यहाँ पर अपने पास जो ऑप्शन है उनमें चलते हैं कि कौन सा है जिसको सही माना जाए, कौन से को नहीं। कुछ तालाब टेंट हैं या तालाब और टेंट है तो क्रॉस कर रहा है बिल्कुल, यानी कि ये सही होना चाहिए। कुछ तालाब मेज हैं तो दोनों है जो सही अगर हैं तो उसके लिए देखना पड़ेगा हमें कौन सा ए ए वाला ऑप्शन। लेकिन एक बार वापस देखते हैं क्या कहानी है इसमें।
पहला तो कुल मिला के हंड्रेड परसेंट सही है, पहले में तो कुछ बोलने का काम ही नहीं है। आगे हैं कुछ तालाब मेज हैं। हम्म, अगर टेंट है तो फिर मेज भी होना चाहिए। यहाँ पर दे रखा है डॉट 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 आ रहा है, इस कारण से हम इसको सही मान सकते हैं। तो फिर यहाँ अपने पास जो ऑप्शन है उनमें ऑप्शन नंबर यदि दोनों निष्कर्ष एक तथा दो सही है। अब इसमें आपने अगर एक और तरीके से चित्र बनाया हो तो थोड़ी सी गड़बड़ हो सकती है, वो भी बना लेते हैं। जैसे आपने इस तरह से ये बनाया वो चित्र मेज का है, उसके बाद इस तरह का जो चित्र बनाया सेकंड वाला टेंट का, उसके बाद फिर आपने जो चित्र बनाया वो बनाया नदी वाला, और फिर तालाब वाला चित्र है जो इस तरह से बना दिया। तो यहाँ है जो मेज है जो एक चित्र में ऐसी संभावना है कि वो अलग रह जाएगा। तो जो Answer Key है उसमें ऐसे मान रखा है कि केवल पहला सही है, लेकिन एग्जाम में अगर इस तरह का सवाल आता है इस तरह से बनाते हैं तो भी ये हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ जो सही माना जाना चाहिए, क्योंकि चित्र है जो जो संभावना है जो बन सकता है तो उसको उसी तरह बनाया जाना चाहिए या माना जाना चाहिए। लेकिन फिलहाल में हम है जो इसमें आंसर सही मान लेते हैं निष्कर्ष एक वाला। सैंचास नंबर देखते हैं। सैंचासवां है सभी कुर्सियां पेन हैं, तो ये जैसे लिख दिया हमने कुर्सी और ये हो गया सभी पेन। कुछ पेन छुरियां हैं। अब इसमें एक चित्र ऐसे बन सकता है और एक ऐसे भी बन सकता है, तो ये टेक्निकल समस्या आपके सामने आएगी। दो चित्र बना के और एक में क्रॉस आ रहा है तो फिर उसको गलत मान लेना है। ये दोनों चित्र बनेंगे दोनों में सही है तो फिर उसको सही मानना हमेशा। हम्म, सभी छुरियां चूहे हैं, तो यहाँ पर एक चित्र इस तरह का बन जाएगा और एक चित्र बन जाएगा इस तरह का। ये आ जाएगा चूहे और ये आ जाएगा छुरियां। दोनों जो एक साथ समझ लेते हैं। कुछ चूहे कुर्सियां हैं तो यहाँ से देखेंगे हम तो जैसे ये पहला जो गलत हो गया इसमें, लेकिन यहाँ पर कुछ चूहे कुर्सियां हैं तो ये हंड्रेड परसेंट सही है। फिर कुछ चूहे पेन हैं तो पेन तो है ही है, दूसरा भी सही है, मतलब दोनों कथन है जो क्या होना चाहिए, सही होना चाहिए। मतलब ए वाला ऑप्शन सैंचास में ए वाला ऑप्शन है जो सही होना चाहिए। अड़चास हैं कुछ पेड़ डिब्बे हैं, ये हो गया पेड़ और इनमें से कुछ भाग है जो क्या है, डिब्बे हैं। सभी ईंटें कुत्ते हैं, सभी ईंटें कुत्ते हैं। निष्कर्ष कुछ कुत्ते पेड़ हैं, कोई कनेक्शन नहीं है। सभी ईंटें पेड़ हैं, सभी ईंटें पेड़ हैं। ये तो सवाल ये अजीब सा दे रखा है। कुछ पेड़ डिब्बे हैं, पेड़ डिब्बे हैं, सारे, मैं बीच वाली लाइन ही भूल गया, सारे डिब्बे ईंटें हैं, तो ये सारे डिब्बे ईंटें हैं, मतलब यहाँ पर इस तरह से ये लाइन बननी चाहिए। ये सारे डिब्बे ईंटें हैं, ये हो गया ईंट, और सभी ईंटें कुत्ते हैं, मतलब ये बनेगा और कुत्ते।
कुछ कुत्ते पेड़ हैं, कुछ कुत्ते पेड़ हैं, निश्चित रूप से आएगा ही आएगा ये, क्योंकि ये लाइन अगर आप छोटी भी निकालेंगे तो भी निकलेगी वहाँ। सभी ईंटें पेड़ हैं, ईंटें हैं जो सभी ईंटें पेड़ हैं। पेड़ तो बहुत छोटा रह गया है यहाँ पर, तो इसका मतलब हो गया दूसरा है जो गलत होना चाहिए 48 में, यानी 48 में आपको ऐसे ही मानना पड़ेगा। नेक्स्ट है सभी पोट अंगूठियां हैं, सभी चूड़ियां अंगूठियां हैं, सभी अंगूठियां पेंट हैं। तो सभी पोट अंगूठियां हैं, तो ये हो गया जैसे पोट। सभी चूड़ियां अंगूठियां हैं, सभी पोट अंगूठियां, ये अंगूठियां, सभी चूड़ियां अंगूठियां हैं, सभी पोट भी अंगूठियां हैं, सभी चूड़ियां भी अंगूठियां हैं। तो चलो कुल मिला के यहाँ पर ये चूड़ियां हैं, सभी अंगूठियां पेंट हैं, यहाँ बन जाएगा ये कुछ पेंट पॉट हैं, हम्म सही बात है। सभी चूड़ियां पेंट हैं, सभी चूड़ियां पेंट हैं, दोनों कथन है जो सही आएंगे उन पचास में, मतलब कि ए आ जाएगा। पहले पहले ऑप्शन में दे रखा है। पचासवां है कथन कुछ जंगल पेड़ हैं, जंगल मान लिया इसको, और ये क्या हो गया पेड़, ये हो गया जंगल। कुछ झोपड़ियां दीवारें हैं, कुछ हम्म, मतलब पेड़ कहाँ से आया समझ में नहीं आ रहा, मैं कुछ और ही पढ़ रहा हूँ क्या। कुछ जंगल झोपड़ी है, ये हो गया जंगल, और इसका कुछ भाग है जो क्या है झोपड़ी है। फिर कुछ झोपड़ियां दीवारें हैं, कुछ झोपड़ियां जो क्या हैं दीवारें हैं, कुछ दीवारें नेट हैं, कुछ दीवारें क्या हैं नेट हैं। अब यहाँ पर देखते हैं कुछ नेट जंगल हैं। अब ये वही स्टाइल लगानी पड़ेगी हमें कि ये थोड़ा थोड़ा भाग है जो सबका उसमें मिलना चाहिए। इस तरह से बन जाएगा, फिर एक इस तरह से बन जाएगा आगे से आगे, तो इसको सही मानना पड़ेगा हमें, क्योंकि कुछ में है जो ये यहाँ से आकृति इस तरह भी बन सकती थी, फिर एक आकृति इसमें साथ में इस तरह से बन सकती थी। कुछ नेट झोंपड़ी है तो बिल्कुल सही है, दोनों कथन है जो सही मान रखे हैं, और इसको हम डिटेल से देखेंगे। इस तरह से कुछ प्रश्न हैं उनको मैंने हल भी करवाया था।
आप बीच में इस तरह से लाइन खींच दीजिए, एक चित्र यहाँ बनाइए, एक चित्र यहाँ बनाइए, और दोनों में अगर राइट आता है, क्योंकि एक में भी राइट आता है तो वहाँ पर संभावना रहेगी कि वो प्रश्न है जो अपना सही नहीं होगा अगर हम केवल एक चित्र के आधार पर सही करेंगे। और थोड़ा बहुत इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंस है जो एग्जामिनर क्या माइंड सेट के साथ क्वेश्चन बना रहा है वो भी महत्वपूर्ण है। फिर भी रीजनिंग के पचास सवाल है जो हमने कर लिए हैं और आगे हम बात करते हैं, आगे अपने पास जीके हैं सेकंड नंबर पे, हाँ जीके हैं, तो जीके के प्रश्नों को देखते हैं। चलो, राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है जो जयसमंद है, अब तो सलूम्बर में चली गई है, जिला ही अलग हो गया अब, लेकिन अब ध्यान रखना है कि जयसमंद झील है वो सबसे बड़ी कृत्रिम झील है राजस्थान। थार का कल्पवृक्ष है जो खेजड़ी को कहते हैं। राज्य खेल अपना उन्नीस सौ उनचास में घोषित हो गया था और बास्केटबॉल है, सही है। स्पाइस पार्क, स्पाइस पार्क के बारे में थोड़ा सा ये गलत दे रखा था कोटा का, जोधपुर में है, जोधपुर में लगभग साठ एकड़ साठ एकड़ जमीन है जिसमें कि राजस्थान सरकार ने निःशुल्क प्रदान करके और ये लगवाया था। स्पाइस पार्क का मतलब ये हो गया जीरा धनिया वगैरह पैकिंग वगैरह जो भी ग्रेडिंग वगैरह काम है जो यहाँ हो जाता है, तो मथानिया जगह है यहाँ पर है, याद रखना आपको जोधपुर। बाड़मेर में तेल निकालने के काम में केयर्न एनर्जी काम कर रही है। और सोनार किला सत्यजीत रे की मूवी है। धरती धोरारी कन्हैयालाल सेठिया की कविता है। मुआ से अलगोजा है, इसको बजाते हैं। रामदेव जी की नेजा होती है ध्वजा। आशापुरा माता है जो चौहान वंश की कुलदेवी है। ब्लू पोट्री के लिए जयपुर फेमस है। कृपाल सिंह शेखावत सीकर। ई लर्निंग के लिए केकड़ी फेमस है। केकड़ी में भी खास तौर से एक गांव का नाम भी अगर याद रह जाए आपको तो कोहदा गांव है, कोहदा, जहां पर ये सेंटर लगाया गया है, तो याद रखना आपको। बासठ तक देख लिया हमने क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं। मुख्य सचिव आ, सही करवा दिया होगा आपको, उषा शर्मा है, वो बड़ा नहीं आता है, उषा शर्मा। नगर निगम हो गए हैं दस, अगर यहाँ पांच है तो दस आपको याद रखने हैं। मारवाड़ का गांधी गहलोत। नाथद्वारा मंदिर में श्रीनाथ जी की मूर्ति कहाँ से? वृंदावन से लाई गई थी, ये हमने पढ़ा भी था नोट्स में। राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि सबसे छोटा जिला है वो धौलपुर है, तीस तैंतीस चौंतीस जो भी है, तीन हजार के लगभग ही है। और चंबल है जो सबसे पूर्णतः राजस्थान पूछे तब फिर बनास करना है। पर्वतसर तेजाजी पशु मेला पड़ता है यहाँ पर। पन्ना धाय ने रक्षा की थी राजकुमार उदय सिंह की। ध्रुपद गायकी के लिए डागर घराना फेमस है और डागर घराना में भी खास तौर से अगर आप याद रखें नाम तो एक लेखक गायिका है मधु भट्ट, मधु भट्ट तेलंग, ये आपको याद रखना नाम राजस्थान की एकमात्र है जो ध्रुपद गायिका है।
बिश्नोई जाति खेजड़ी है, वैसे खेजड़ी का वो नाम लिखा हुआ है यहाँ पर, मूल रूप से ये नाम है जो खेजड़ी है, खेजड़ी को समी भी कहा जाता है। संगीत नाटक अकादमी जोधपुर में है, पक्का याद रखना है। इस तरह की एक आदि जो संस्थान है, एक अकेडमी है, इसका नाम पूछा जाएगा जरूर ही। हवाई अड्डा तो उदयपुर जयपुर यहाँ है, तो झुंझुनू इसमें अलग आ जाएगा चौमोत्तर में। क्षेत्र है, सबसे पहला कॉलेज कहाँ खोला गया था? अब कॉलेज वाले प्रश्न में सभी ज़्यादातर स्टूडेंट है जो वो उनके दिमाग में आएगा कि आना चाहिए जयपुर आना चाहिए या जोधपुर आना चाहिए, लेकिन टेक्निकल समस्या है। अठारह सौ उनतीस में जेबेज केरी ने एक स्कूल खोला था, उसको बाद में जो कॉलेज में बदला गया था, तो इसी कारण से अजमेर यहाँ पर हमें सही करना है। इस सब गोल के लिए जालोर फेमस है। रणकपुर जैन मंदिर के लिए चौदह सौ चौवालीस खंभों का अजायबघर भी कहा जाता है, इसीलिए सृष्टि को तैराकी में जलपरी भी कहा जाता है। समय की बात है, मेडल प्राप्त हुआ है का मतलब करंट जीके के हिसाब से आया है ये, जब भी ये प्रश्न बना था उसमें। और वित्त मंत्री वर्तमान में मानना है अशोक गहलोत के मानना है। लांगुरिया है जो माता जी कैला देवी के लिए गीत गाया जाता है। मुना बाव है वो बाड़मेर में है। अमृता देवी पुरस्कार वन संरक्षण के और वन संरक्षण के लिए ही दिया जाता है, बिल्कुल ठीक है, पेड़ों की रक्षा की थी इसी कारण। राजस्थान दिवस तीस मार्च। रंगनाथ जी का मंदिर है जो पुष्कर में है। संदन्ना है वो टोंक के हैं। राष्ट्रीय लॉ यूनिवर्सिटी जोधपुर में है। राजस्थान का मानचेस्टर भीलवाड़ा है। जैन विश्व भारती संस्थान लाडनू आचार्य तुलसी। जनजाति की संख्या मीणा सबसे ज्यादा है, दूसरे नंबर पे भील है, फिर है जो राशिया है। और नेक्स्ट किरोड़ी सिंह बैंसला को पाटोली के बाबा कहा जाता है, तो नब्बे में एक नंबर ए वाला ऑप्शन सही है। एजुकेशन है आंगनबाड़ी कार्यक्रम। महाराणा प्रताप पुरस्कार यह जो खेम्स में दिया जाता है महाराणा प्रताप पुरस्कार। रूप कंवर दिवराला सीकर सही है। पहला हेरिटेज होटल है जो अजीत भवन जोधपुर है। अक्षय पात्र फाउंडेशन स्कूलों में मिड डे मील का काम देखता है ये, जो सिटी के आसपास के स्कूल होते हैं वहाँ। क्रिकेट का सबसे बड़ा पुरस्कार पूछा गया है नाइन्टी सिक्स में, मथुरा दास माथुर क्रिकेट अवार्ड है वो अपने यहाँ का सबसे बड़ा पुरस्कार है। केंद्र शासित प्रदेश उन्नीस सौ छप्पन में मिल गया था अजमेर मेरवाड़ा। राज्य पशु हैं जो चिंकारा और ऊँट भी हैं। Railway training school model school जो भी कही जाती हैं उदयपुर में है। सिक्स लेन पहला है जो किशनगढ़ तक बना था, अब तो खूब सारे हो गए हैं। तो ये जीके के क्वेश्चन है जो आराम से आपने हल कर लिए होंगे, कहीं कोई समस्या नहीं है। एक आध क्वेश्चन में थोड़ा सा हो सकता है कि गड़बड़ हो, तो उसको जो देख लेंगे क्लास में, जो भी याद दिलाना या फिर कमेंट करना इस वीडियो में।
आगे हम बात कर रहे हैं टीचिंग एप्टीट्यूड की। अब टीचिंग एप्टीट्यूड में ज़्यादातर स्टूडेंट शुरू में पढ़ते नहीं हैं और जब पढ़ते हैं तो कुछ जगह, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या है फैक्ट की। कोई भी क्वेश्चन है उसमें कोई फैक्ट नहीं पूछा गया है, केवल और केवल समझ के आधार पर आंसर देने होते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन तो वैसे फैक्ट है, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन है जो फैक्ट नहीं होते हैं, तो समस्या आती है। और इसका समाधान यही है कि आप खुद से बहुत अच्छे से समझिए, रिसर्च कीजिए, जो ऑथेंटिक सोर्सेज हैं उनको देखिए, या फिर जो आंसर की भी जारी नहीं करते हैं या नहीं तो वहाँ से देखते हैं कि उन्होंने क्या माना है। कोशिश करते हैं, देखें क्या होता है एग्जाम में। और यहाँ पर फिलहाल जो मैं बता रहा हूँ उनको सही मानते हुए चलना है। कहीं किसी प्रश्न में अगर आपको लगता है कि ये जो अलग हो सकता है तो ज़रूर आपको बताना है ताकि उसमें जो समाधान कर पाएँ। पॉल एस पोपिनो है जो पारिवारिक संबंधों की शिक्षा के लिए जाने जाते हैं, किताब भी है इनकी इसके ऊपर। बेहुदा तरीके से पेश आ रहे विद्यार्थी को थोड़ा सा आप एहसास करवाएंगे और ज़्यादा सही यही है। बाकी ऑप्शन को देखेंगे ना, क्रोध करना, दंडित करना, लज्जित करना, ये ऑप्शन है जो ज़्यादा सही नहीं माने जा सकते। वर्तमान स्कूल पूरा नहीं कर पा रहा है तो भावना का विकास तो हो रहा है। सबसे मेन जो समस्या आ रही है आज समाज में वो आ रही है ये बी वाली, नैतिक मूल्यों का विकास। बाकी दक्षता वगैरह आ रही है, परीक्षा की तैयारी तो नब्बे नब्बे पचानवे परसेंट बन रहे हैं, मतलब परीक्षा की तैयारियां हो रही हैं सब। शिक्षक का मुख्य कार्य क्या है? तो स्कूल में राजनीति करना, पाठ्यक्रम करवाना, अच्छे नागरिक तैयार करना, ज्ञान को बढ़ाना। अब ये क्या आदर्शवादी बात है, हालांकि पाठ्यक्रम पूरा करवाना है और ज्ञान को बढ़ाना, ये दोनों बातें इसमें शामिल हो जाएगी, ये काम नहीं करना। तो अच्छे नागरिक तैयार करवाने में फिर ये जो बी और डी वाला ऑप्शन है वो भी शामिल हो जाएंगे, इसी कारण से सी है जो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक शिक्षक का कक्षा में अपने विद्यार्थियों के प्रति कैसा व्यवहार होना चाहिए। मेधावी पर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, भेदभाव कभी नहीं करना है, कमज़ोर विद्यार्थियों पर ज़्यादा, हाँ ये बढ़िया है। सभी विद्यार्थियों पर बराबर ध्यान देना चाहिए, लेकिन प्रकृति ने जो सभी को बराबर नहीं बनाया है तो कहीं ना कहीं, जैसे एक प्रश्न आपने समझाया है, अब बाकी को समझ में आ गया है, एक कमज़ोर विद्यार्थी है उसको नहीं आया समझ में तो उसको बताना पड़ेगा भाई, यानी कि सी वाला ऑप्शन इसमें सही आ जाएगा। बार बार अनुत्तीर्ण होने पर आप कोई स्टूडेंट है बार बार है जो अनुत्तीर्ण हो रहा है तो आप क्या करेंगे? तो मजाक कभी नहीं उड़ानी है, घर पे काम करने की सलाह, प्राइवेट विद्यार्थी बनकर विषयों, विभिन्न विषयों पर उसकी आवश्यकता अनुसार मार्गदर्शन देंगे। आप जो कर सकते हैं उसके लिए बेहतर है जो वो पहला ऑप्शन ही है। कौन सा सामाजिक गुण एक शिक्षक का मान बढ़ाता है? सामुदायिक सेवा, विद्यार्थियों के लिए कैंप का आयोजन है और कविता पठन है, साहित्यिक गतिविधियां। अब यहाँ सामाजिक गुण की बात की है तो फिर सामाज सामुदायिक सेवा ही इसमें सही मानना पड़ेगा हमें। पेड़ लगाओ अभियान बहुत जरूरी है, ये तो स्कूलों के दम पे ही चल रहे हैं अभियान कुछ तो, बाकी आवश्यक ही मानना पड़ेगा इसको।
कारगर और सफल नेतृत्व का आधार होना चाहिए हमेशा, जो लास्ट वाला ऑप्शन है, पूरे समूह का कल्याण। और 110 नंबर के प्रश्न में आपसे पूछा गया है, आपको एक कार्यक्रम में मुख्य अतिथि बनाया है। तो वैसे मुख्य अतिथि हैं जो समय पर नहीं आते हैं, लेकिन आप चूँकि शिक्षक हैं और थोड़ा सा इस मामले में ध्यान रखना है आपको, तो फिर आप समय पर पहुंचेंगे। समय पर पहुंचेंगे ऑप्शन सही। यदि एक विद्यार्थी दूसरों से मिलने से कतराता है तो उसका इलाज क्या है? सामूहिक गतिविधि में शामिल करो उसे, तो फिर ऑटोमेटिक है जो वहाँ चीज़ें सही हो जाएगी। आप भगवान की पूजा करते हैं क्योंकि, क्या बात है। हाँ, बहुत सारे जो लोग बाग हैं वो एथिस्ट होते जा रहे हैं। बहुत सारे देश हैं जहाँ पर लगभग 50 परसेंट तक पॉपुलेशन है जो वो नास्तिक हो चुकी हैं। लेकिन हमारे देश में है जो ये चीज़ है, कितना आपने देखा होगा, बहुत ज़्यादा, बहुत बड़े लेवल पर है जो ये चीज़ है, मतलब बहुत कम लोग हैं जो नास्तिक हैं। तो उसका कारण क्या है ये वाला, क्योंकि मानव है, मानव का मनोविज्ञान है, उसको कहीं ना कहीं से शक्ति चाहिए होती है रेगुलर, और आपको आंतरिक शक्ति मिलती है जब भी आप भगवान की पूजा करते हैं। इस कारण से यहाँ सी ऑप्शन है जो सही है। देखो, भगवान का डर की कहीं आवश्यकता नहीं है, भगवान कभी डराने के लिए नहीं होते हैं, वो तो मदद करने के लिए या आपको और मजबूत बनाने के लिए होते हैं। आपके दोस्त ऐसा करने के लिए कहते हैं, अगर दोस्त गलत के लिए कहेंगे तो वो नहीं करना, इस कारण से ये है जो बी ऑप्शन भी ये हट जाएगा। और केवल भक्तिमय वातावरण से नहीं है, आपको ये वाला ऑप्शन है जो सही सोच के समझ के चलना है। बच्चे के लड़ाकू स्वभाव को सुधारने का सबसे बढ़िया इलाज क्या हो सकता है? तो उपेक्षा नहीं करनी है, अलग नहीं रखना है, उसके ऐसे व्यवहार के उचित कारणों की जांच की जानी चाहिए ताकि उसके आधार पर आप उसको है जो एडवाइस दे सको। तो ये तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, कठोरता से दंडित करना गलत है। हाँ, वन फोर्टीन नंबर पे जो स्थिति है, परीक्षाएँ नज़दीक हो तो शिक्षक क्या करे? महत्वपूर्ण प्रश्न बताए, पाठ्यक्रम को पूरा करने के लिए विद्यार्थियों को घर बुलाए, स्कूल में अधिक समय देकर पाठ्यक्रम पूरा करना चाहिए। पाठ्यक्रम समय पूरा करने का सी वाला ऑप्शन है जो सही है। जो सिलेबस है उसको कम से कम अगर वो बाकी है तो वैसे बाकी रहना नहीं चाहिए, बाकी है तो फिर उसको पूरा करने का प्रयास करना चाहिए। आप अपने सहकर्मी से मतभेद कैसे सुलझाएंगे? तो कैसे सुलझाएंगे, भाई बात करेंगे उससे, किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो विवाद नहीं करना, मजाक नहीं बनानी है, दोनों तो गलत हो गए। प्राचार्य से शिकायत, हाँ ये रहा, आप कारण जानकर उसको आपस में सुलझा कर, कोई भी समस्या आ रही है आपस में बैठकर बात करने से उसका सॉल्यूशन निकल सकता है। नेक्स्ट है, एक शिक्षक के आत्मविश्वास के लिए क्या आवश्यक है? तो रईसी, सामाजिक होना ठीक है, आकर्षक व्यक्ति, विषय का विशेषज्ञ होना, ये कॉन्फिडेंस देगा आपको, बी वाला ऑप्शन। सभी शिक्षकों को स्कूल में निर्धारित समय पर होना चाहिए क्योंकि बेपरवाह हो जाएँगे, इससे विद्यार्थी भी समय पर रहेंगे, ये तो ठीक है। विद्यार्थियों के समय का महत्व के ज्ञान होगा, विद्यार्थियों में अच्छी आदत पड़ेगी। अब ये क्या लाइफ टाइम वाला सीनेरियो है कि अगर एक बार अच्छी आदत पड़ गई उनमें तो ज़िंदगी भर वो है जो उस चीज़ को आगे प्रोसीड करेंगे, अपने जीवन में उतारेंगे, आदत के रूप में अगर वो रहेगी तो। इसमें डी वाला ऑप्शन ज़्यादा सही है। वैसे ये निर्धारित समय वाला सवाल है जो काफ़ी बार आ चुका है। एक जगह आपने ये भी पढ़ा होगा कि ये उनका कर्तव्य है तो बिल्कुल है कर्तव्य, लेकिन क्या प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से विद्यार्थियों पर ज़्यादा प्रभाव डालने वाला कोई अगर ऑप्शन है तो फिर उसको हमें ज़्यादा महत्व देना। जैसे यहाँ पर इससे विद्यार्थी भी समय पर आएँगे, अब इसको कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता कि, लेकिन अगर अच्छी आदत पड़ गई तो वो स्कूल तो आएँगे आएँगे, बाद में जीवन में भी समय का महत्व समझेंगे। इस कारण से ज़्यादा सॉलिड है वो लास्ट वाला ऑप्शन यहाँ हो गया है। 118 में हमसे पूछा है शिक्षा पर सरकारी नीति शिक्षा को एक विशिष्ट निवेश मानती है, विनियोग मानती है, यानी सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। हाँ नेक्स्ट वन नाइनटीन में पूछा है, एक घनिष्ठ संबंध है अभिभावक बच्चों की सोच में, ठीक है। शिक्षक शिक्षाविद, नियोजित अनियोजित स्कूली ज्ञान, स्कूल और समाज, जो चाहता है एग्जामिनर वो ऑप्शन ये है। स्कूल और समाज है वो आपस में एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से संबंधित है। गैर औपचारिक शिक्षा के बारे में बात कर रहा है। गैर औपचारिक शिक्षा को हम परिवार, समाज, धर्म आदि द्वारा प्राप्त करते हैं। जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है। नेक्स्ट है, एक अच्छे शिक्षक की प्राथमिकता होती है, हमेशा हमेशा विद्यार्थी हैं वो उसकी प्राथमिकता रहेगा। अगर आप शिक्षा में सुधार लाना चाहते हैं तो शुरुआत करेंगे। हमेशा जब हम बात करें, अगर एक सौ बाईसवां जैसे क्वेश्चन है, वो शिक्षा में सुधार है जो सबसे बेस्ट है। ऐसे कुछ एक दो देशों के बारे में न जाने सच है या गलत है, लेकिन मैंने जो पढ़ा है वो मैं बता देता हूँ। मैंने ऐसे पढ़ा है कहीं कि अमेरिका और जो बड़े बड़े विकसित देश हैं वहाँ पर जो प्राइमरी लेवल पर पढ़ाने वाले टीचर्स होते हैं उनकी सैलरी सबसे ज़्यादा होती है। बाकी जो कॉलेज वगैरह में यहाँ पढ़ाते हैं उनकी, उनके बनिस्बत कम होती है। और वहाँ ऐसा माना जाता है कि ये स्तर है जो अगर बहुत अच्छा हो गया विद्यार्थी का तो बाकी चीज़ें हैं जो वहाँ पर केवल इंस्ट्रक्शन की आवश्यकता होती है। बहुत ज़्यादा मतलब बच्चा है खुद कर लेता है, बहुत ज़्यादा उसको पढ़ाने की रिस्क की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो ठीक है, इसमें प्राथमिक स्तर आपको ध्यान रखना है। अगर वो सही है नहीं है ये मैंने भी चेक नहीं किया, लेकिन मैंने कहीं पढ़ा जरूर है ऐसा। एक सौ तेईस है, शिक्षण कार्य में सफलता के लिए आवश्यक गुण है। तो एक सौ तेईस में सफलता के लिए आवश्यक गुण में अगर हम देखें तो भौतिक दृष्टिकोण को हटा सकते हैं, निपुणता, धैर्य और सजगता। अगर ये चीजें आती हैं तो फिर तो क्या ही चाहिए, सफलता मिलती ही मिलती है। अनिश्चितता तो गलत शब्द है, अधिकारवादी दृष्टिकोण आपको नहीं रखना है। नेक्स्ट है, स्कूली स्तर पर शैक्षणिक निर्देशन एनसीईआरटी है वो स्कूली स्तर पर है, वो किसके द्वारा है, तो हमारे इंडिया लेवल पर जो काउंसिल है वो है एनसीईआरटी, जिसको हम बोलते हैं National Council of Educational Research and Training.
Ten plus two plus three शिक्षण प्रणाली का सुझाव दिया था। तो ये नाइनटीन जो एटी सिक्स की अपनी शिक्षा नीति थी। वैसे राजस्थान राजस्थान में क्या इंडिया में तीन ही शिक्षा नीतियाँ, तीन का मतलब अब ये 2020 वाली है, वो तीसरी है। और ये उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति में ये ten plus two plus three मतलब ये बीए के लिए आया था। टेन प्लस टू का मतलब हो गया ट्वेल्थ हो गई जैसे। पहली से दसवीं तक की एजुकेशन ये हो गई, फिर ग्यारहवीं बारहवीं हो गई, फिर ये बैचलर वाली एजुकेशन हो गई तीन साल की। तो यहाँ पर ये था स्ट्रक्चर। अभी जैसे 2020 है, इसका बाई चांस पूछ ले आपको तो ये आपको ध्यान रखना five plus three plus three plus four, यानी कि यहाँ पर तीन साल तो जाएँगे बच्चे के किंडर गार्डन में। किंडर गार्डन का मतलब हो गया जैसे अपने एल के जी यू के जी जो भी बोलते हैं वो उसमें। इसी में दो साल हैं जो उसके हो गई पहली और दूसरी क्लास, फिर यहाँ तीसरी चौथी और पांचवी क्लास तीन में, उसके बाद ये तीन है उसमें आ जाएगी छठी सातवीं आठवीं और ये तीन साल हो गए। इसके बाद ये जो चार साल हैं इसमें नौ से लेकर उसकी बारह तक की एजुकेशन है जो शामिल रहेगी। हायर एजुकेशन है उसको थोड़ा यहाँ जैसे शामिल कर रखा है हायर एजुकेशन को इससे अलग कर दिया। स्कूली एजुकेशन है कुल मिलाकर जो नई एजुकेशन पॉलिसी है उसमें ये पाँच हो गया, फिर प्लस हो गया तीन, फिर प्लस हो गया तीन, फिर प्लस हो गया चार, और ये केवल एजुकेशन है वो स्कूली एजुकेशन है ऐसे मान लिया गया है। हम अपने आप को अच्छा समझ सकते हैं द्वारा, किस दृष्टिकोण के द्वारा अपने आप को अच्छा समझेंगे? तो भाई आप शिक्षक बनने जा रहे हैं, शिक्षा से रिलेटेड ये टॉपिक चल रहा है तो इसमें शिक्षा से आ जाएगा। नेक्स्ट वन ट्वेंटी सेवन है, उसमें पूछा है मानसिक स्वास्थ्य है, तो व्यक्तित्व का सुमेल से कार्य करना। सुमेल का मतलब हो गया जो काम उसको करना चाहिए वो काम अगर वो कर रहा है तो उसका मानसिक स्वास्थ्य है जो रेडी है। एक व्यवसाय में सफल होने के लिए आवश्यक है, तो सारी चीजें इधर लिखी हुई हैं, तो बी वाला ऑप्शन है जो इसमें हमें सही मानना चाहिए, प्रेरणा, सच्चाई तथा धैर्य। नेक्स्ट है ध्वनि चित्रण, यानी कि ध्वनि भी होती है फोटो भी होते हैं, तो टीवी हो जाएगा इसमें। तो यहाँ केवल चित्र होते हैं, यहाँ केवल ध्वनि होती है, यहाँ केवल ध्वनि होती है, यहाँ ध्वनि और चित्र दोनों होंगे। इनमें भिन्न क्या है? तो स्मरण करना, पहचानना, याद करना, खोजना। खोजना का मतलब हो गई एक तरीके से नई चीज प्राप्त करना, तो ये डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सूचना ज्ञान को प्राप्त करना होता है, तो एक तरीके से सूचना और तथा ज्ञान है उसको इनमें से कोई नहीं, याद करने की क्षमता, समायोजन की क्षमता, स्मरण करने की क्षमता कहेंगे, क्योंकि वहां पर ज्ञान है उसको वापस से रिकॉल मेथड जिसको हम कहते हैं, स्मरण करना। प्रेरणा के तत्पश्चात होना चाहिए, तो तुरंत प्रभाव से हमें रिजल्ट का पता चलना है, चलना चाहिए, यानी कि परिणाम का ज्ञान होना चाहिए प्रेरणा के तत्पश्चात।
हाँ इसको एक संदर्भ में और समझना आपको। जैसे आपको कोई काम करने की प्रेरणा मिली है तो तत्पश्चात क्या होना चाहिए? आपको ये पता होना चाहिए कि ये काम करने के बाद इसका परिणाम क्या होगा। उसके बाद है जो आपको डिसीज़न लेना चाहिए, काम करना है या जो भी है। हर बच्चे को रचनात्मक बनाने के लिए ज़रूरी है तो आप है जो निश्चित रूप से एक बिना डर और सहयोगी वातावरण। सहयोगी वातावरण का मतलब क्या है जो भी आप समझेंगे। सहयोगी वातावरण का मतलब हो गया, जैसे कोई भी बच्चा है उसके उसके दिमाग में 24 घंटे ये रहना चाहिए कि कहीं पर कोई भी मुश्किल आएगी तो कोई ना कोई तो है जो उसकी मदद करेगा। यानी कि उसको किसी तरह का डर नहीं रहना चाहिए कि अब अब मेरा क्या होगा या ये चीज़ मेरे समझ में नहीं आ रही तो अब मैं जो क्या करूँगा। यानी उसके लिए जो उसका आसपास का एनवायरनमेंट है वो ऐसा हेल्पफुल बनेगा तो फिर निश्चित रूप से बच्चा है वो रचनात्मक बनेगा। एक शिक्षक को बढ़ावा देना चाहिए, शिक्षक को किस बात पर बढ़ावा देना चाहिए तो देखते हैं। जैसे विद्यार्थियों को प्रश्न करने पर ये तो बिल्कुल उल्टी बात हो गई, और भय कभी नहीं। विद्यार्थियों को काम पूरा करने के लिए परेशान करना, परेशान नहीं करना है तो एक ही ऑप्शन बच गया, अब जो भी होगा ये सही होगा वहाँ पर। विद्यार्थियों में आपसी मेलजोल के संवाद को प्रोत्साहन देना, ये जो डी वाला ऑप्शन है वो इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट है 135 शिक्षक एवं अभिभावक विद्यार्थियों में बुद्धिमत्ता को ज़्यादा महत्व देते हैं क्योंकि यह सुसाध्य बनाता है। तो क्या चीज़ है जिसे सुसाध्य बनाता है? शैक्षणिक सफलता और सामाजिक मान्यता, यहाँ पर जो बड़ा ऑप्शन दिख रहा है उसी को देख लेते हैं और बाकी जैसे आज्ञाकारी व्यवहार है, कम जोखिम का व्यवहार, आश्रितता का व्यवहार है, शैक्षणिक सफलता और सामाजिक मान्यता, क्योंकि शिक्षक एवं अभिभावक विद्यार्थियों में बुद्धिमत्ता को ज़्यादा महत्व देते हैं क्योंकि ये शैक्षणिक सफलता, क्योंकि बुद्धिमत्ता है तो फिर वो एजुकेशनली जो भी होगा उसमें सफल रहेगा और समाज ने इस बात को मान्यता दे रखी है, सामाजिक मान्यता इसमें इस कारण सही होगा। नेक्स्ट है नेतृत्व का आधार है, नेतृत्व का आधार किसे माना चाहिए, जाना चाहिए? तो ये प्रश्न पहले भी आ चुका है और समूह के कल्याण की भावना है वो हमेशा नेतृत्व का आधार होती है। एक शिक्षक का काम होता है, कैसा होता है? शैक्षणिक तकनीक द्वारा। शैक्षणिक तकनीक अगर यह यूज़ करेंगे तो आपका काम है वो ज़्यादा दक्ष हो जाएगा। लड़कियों की शिक्षा का विरोध ग्रामीण लोगों द्वारा किया जाता था, यहाँ है लिखा हुआ है, लेकिन इसको हम ऐसे कह सकते हैं कि किया जाता था। तो इसमें हम पहले भी देख चुके हैं ये प्रश्न सामाजिक मुद्दों पर अपनी राय देती है इस कारण से। तो यहाँ जो सी वाला ऑप्शन है वो इसमें सही आंसर हो जाएगा। 139 है 139 में है एक शिक्षक को वरिष्ठ विद्यार्थियों से व्यवहार करना चाहिए। तो वरिष्ठ विद्यार्थी हैं, चिड़चिड़ा, तानाशाह, दोस्ती के बजाय ज़्यादा सही हो जाएगा बराबरी का, तो सही हो जाएगा डी वाला ऑप्शन। गृह कार्य पूरा करने की नियमित आदत विद्यार्थियों को बनाती है, तो कुल मिलाकर अगर वो नियमित काम कर रहा है तो यानी कि वो कैसा है, विश्वस्त है विद्यार्थी।
141 में हमसे पूछा गया है, नर्सरी स्कूलों का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो प्रेक्षण में रखना, प्रशिक्षित करना, सुरक्षा देना, सामाजिक विकास की पृष्ठभूमि पृष्ठभूमि तैयार करने का काम है जो वो नर्सरी स्कूलें तैयार करती हैं, निश्चित रूप से सही है, सामाजिक विकास की पृष्ठभूमि। 142 है, इसमें पूछा गया है स्कूल के नियम तक कायदे। इसी के लिए तो गलत हो जाएगा, शांत बच्चे, अनुशासन सभी के लिए होते हैं नियम कानून कायदे तो यानी कि डी ऑप्शन है जो सही हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना 143 विद्यार्थियों में राष्ट्रीय एकता की भावना जागृत करने के लिए आप हैं जो ऐसा क्या करेंगे? तो निबंध प्रतियोगिता, राष्ट्रीय एकता पर भाषण, महान व्यक्तियों की जीवनी, राष्ट्रीय पर्वों को अपने स्कूल में ज़ोर शोर से मनाएँगे। ये है जो अपने पास एक बढ़िया ऑप्शन हो सकता है, डी वाला ऑप्शन। नेक्स्ट है, शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण काम क्या है? तो अंतिम रूप से अगर हम देखें तो यहाँ शिष्यों लिख दिया है, विद्यार्थियों के विकास के लिए उन्हें काम करना है, यानी ए वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। एक शिक्षक से क्या अपेक्षित नहीं है? तो हाजिरी का हिसाब तो अपेक्षित है, सामाजिक सेवा भी अपेक्षित है, घरेलू स्कूल की परेशानियाँ किसी विद्यार्थी को हैं तो दूर करने में मदद करनी चाहिए। विद्यार्थियों के घर जाना कोई जरूरी नहीं है, यानी कि डी वाला ऑप्शन है वो सही है, मतलब अपेक्षित नहीं है शिक्षक से। शोध के अनुसार शिक्षकों का अत्यधिक प्रतिशत इस सामाजिक आर्थिक स्तर में माना जाता है, तो ऐसा माना जा सकता है उच्च मध्य। अब उच्च मध्य किस आधार पे है? इनकम के आधार पे उनको मध्य माना जा सकता है, लेकिन कुछ दृष्टिकोण में जैसे समाज में जितने लोग बाग हैं, बड़े लेवल पर जो भी काम कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं वो लोग भी हैं जो इनके द्वारा ट्रेंड किए जाते हैं या तैयार किए जाते हैं या शिक्षा इनके द्वारा प्राप्त करते हैं, तो उनका रेस्पेक्ट ज़्यादा होता है, इस कारण से उच्च मध्य इसको माना जा सकता है। यदि शिक्षक कक्षा में गलती करता है तो मुकरना नहीं चाहिए, भूलना भी नहीं है, उपेक्षा नहीं करनी चाहिए, हमेशा मान लेनी चाहिए, चाहे शिक्षक की बात हो, चाहे विद्यार्थी की हो, चाहे कोई आम इंसान और जो भी है, गलती मान लेना ज़्यादा फायदेमंद रहता है। शैक्षणिक कार्य कार्यों के वर्गीकरण के अनुसार किसमें आता है? तो पेशेवर में आता है, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे डॉक्टर, इंजीनियर हैं, वैसे ही टीचर हैं जो पी प्रोफेशनल होते हैं, पेशेवर में आएगा ये। मानव प्रकृति परिणाम है, तो मानव प्रकृति है वंशानुगत प्रभावों का परिणाम मानी जा सकती है। शिक्षण कार्य में क्यों जाना चाहते हैं? क्योंकि आपको शिक्षण से क्या है, प्यार है। अब है अंग्रेजी, तो अंग्रेजी में सबसे पहले यहाँ पर आपको पैसेज दे रखा है और थोड़ा सा मैं अंग्रेजी के प्रश्नों को भी समझाने का प्रयास करता हूँ, ताकि एक हमने गलती की थी अभी जो सोल्ड पेपर थे उसमें पंद्रह पेपरों में अगर हिंदी अंग्रेजी को हमने साथ में देखा होता तो एक जो ओवरऑल आउटपुट आना चाहिए था वो आता नहीं। बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो अंग्रेज़ी के प्रश्नों को छोड़ ही रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। बहुत सरल है अंग्रेज़ी अगर आप समझ के और हल करेंगे, क्योंकि जो पैसेज वाले प्रश्न हैं, तीन से चार क्वेश्चन तो केवल यहाँ देख के और मिलान करके भी सही किए जा सकते हैं। थोड़ा टाइम बचाना है उसके लिए बस। तो read the following passage carefully and mark the correct answer for each question out of the given choices. तो यहाँ पर पैसेज है, पैसेज मुझे लग रहा है कि पढ़ना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, लेकिन क्वेश्चनों को जरूर आपको इसे देखना चाहिए। एक सौ इक्यावनवा क्वेश्चन है, why are books called the chief carriers of civilization. मतलब कि हो गया एक तरीके से किताबें हैं जो निश्चित रूप से ये जो सभ्यता है उसमें सबसे मेन क्यों मानी जाती हैं। तो यहाँ पर ideas live and spread because of them, क्योंकि बहुत सारे जो विचार हैं वो जो उनमें जीवित रहते हैं और दूसरे लोगों तक पहुँचते हैं। तो ideas live and spread because of them, उनके कारण है जो ये लोगों तक पहुँच पाते हैं। तो इसी कारण से आप हैं जो इसको, और जब भी इसमें देखेंगे ना तो ये देखिए ये आइडिया शब्द लिखा हुआ है, नॉलेज है, वो इन्हीं किताबों के माध्यम से आगे से आगे हैं जो पहुँचता है। नेक्स्ट 152 है, 152 में हमें पूछा गया है which countries are slow in becoming civilized. कौन सी जो, कौन से देश हैं वो धीमे हैं कुल मिला के। तो उसमें ये चीज़ भी लिखी हुई है, जैसे जो हॉट कंट्रीज हैं, हॉट का कंट्रीज का मतलब, हॉट का मतलब क्या समझना है वो समझ लीजिए। जहाँ का टेम्परेचर है जो ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है तो जो वहाँ की मतलब जनसंख्या है या जो भी बच्चे हैं उनमें परिपक्वता जल्दी आती है, एजुकेशनल और वो चीज़ें हैं जो उनकी थोड़ी सी छूट जाती हैं, इसी कारण से ये सी वाला ऑप्शन सही है। वैसे ये आंसर है जो अपनी तरफ से नहीं देना है, ये चीज़ भी आपको मिल जाएगी पैसेज में जब आप पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से ये देखो हॉट कंट्रीज शब्द लिखा हुआ है। You can जज from the fact that very hot countries as it well known as also becoming civilized in the modern sense. तो ये कहीं ना कहीं, और ये किताब वाला प्रश्न भी ये इस तरह से लिखा हुआ, ideas lived and spread. Next है absence of books leads to, अगर किताबें नहीं हैं तो क्या होगा, लेक ऑफ प्रोग्रेस, मतलब कि आपकी जो प्रगति है वो कम पड़ जाएगी, लेक का मतलब कमी होना। नेक्स्ट है 154 है, 154 में हमसे पूछा गया है why are old books not available in tropical South America, यानी कि साउथ अमेरिका में किताबें क्यों नहीं मिलती हैं, ऐसा पूछा गया है। आ, तो आ, उदया खा गई ऐसे कह सकते हैं। The white ants eat them up. हाँ, एक थोड़ा सा इसको हम सही कर लेते हैं। यहाँ पर एक प्रश्न का उत्तर बताते समय अब मुझे थोड़ा समझ में आ रहा है कि इसका कारण क्या रहा होगा। कहीं ना कहीं इस पैसेज में ये बात बताई गई होगी, जैसे मैंने जो बताया था उसमें मैंने ये बताया कि हॉट कंट्रीज हैं, हॉट कंट्रीज हैं, तो वहाँ पर जो जनसंख्या वृद्धि बहुत ज़्यादा होती है, ऐसी कुछ चीज़ें हैं, ठीक है, वो भी कहीं ना कहीं कारण है। और यहाँ पर एक वो मतलब क्या बोलते हैं, हमारे यहाँ दीमक बोलते हैं, तो हॉट कंट्रीज हैं उसमें दीमक भी जल्दी आती हैं, इस कारण से है जो वो किताबों को खा गई और वहाँ की प्रगति है जो धीमी है, ऐसा यहाँ पर पैसेज में हमसे कहा गया है। तो चलो ठीक है, आप समझ में आ गया जी, बढ़िया। Use of having books lies in, कहीं ना कहीं use of having books lies in reading them, कुल मिला के buying them, becoming rich, leading them, reading them, कुल अंतिम रूप से है जो तो पढ़ने के हिसाब से बात करनी चाहिए, तो ये मिल जाएगा वहाँ। Pick out the most appropriate synonym of the given keyword. Divine है उसका जो पूछा गया है हमसे सिनोनिम पूछा गया है। डिवाइन का मतलब पवित्र होता है, होली का मतलब भी पवित्र होता है, तो डिवाइन का हो जाएगा होली, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और 157 है, पूछा है choose the phrase which best complete the sentence, your daughter doesn't you at all. तो यहाँ पर हमें फ्रेज यूज करनी है, नहीं मैं कहाँ चला गया, एक सौ सत्तावन छूट गया। Choose the word with the correct spelling, यहाँ पर जिसकी सही स्पेलिंग है उसका पता लगाना है। और ये टेक्निकल चीज है, थोड़ा सा स्पेलिंग वाले प्रश्नों में जैसे रिसिप्ट लिखा हुआ R E C E I P T, यानी पहला ही ऑप्शन है जो सही लिखा हुआ, ये थोड़ा मुश्किल पड़ता है, जब भी हम पढ़ते हैं तो थोड़ा गंभीरता से पढ़ना चाहिए। एक सौ अट्ठावन को अब देख रहे हैं हम, यहाँ पर हमें फ्रेज लानी है, तो यहाँ आ जाएगा your daughter doesn't take after you at all, तो यहाँ पर टेक आफ्टर आना चाहिए, यानी कि सी ऑप्शन है जो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है choose the correct preposition to complete the sentence. यहाँ पर सेंटेंस है उसको पूरा करने के लिए आपको प्रीपोजिशन यूज करना। Her house is adjust to Amitabh's, to ही होगा, अगर एक जगह से दूसरी जगह भेजा गया है तो गंतव्य से पहले आ जाएगा टू, तो यहाँ बी ऑप्शन है जो सही हो जाएगा। नेक्स्ट 160, 160 में हमसे पूछा गया है choose the correct article to complete the sentence. Priyanka is an honest girl. Honest में हम बोलेंगे तो ऐसे बोलेंगे उसको, और जब यहाँ पर, यहाँ पर ऑनेस्ट बोलेंगे तो स्वर की ध्वनि होने के कारण यहाँ एन आना चाहिए, और वास्तव में है भी। नेक्स्ट है एक सौ इकसठ, choose the alternative which means the same as the given keyword. Martyr मतलब कि जो शहीद होते हैं उनके लिए, और इनके लिए एक पूरी लाइन चाहिए। वन who collect coins, नहीं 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 नहीं, ये रहा डी वाला। One who dies for a noble cause, मतलब बहुत अच्छे काम के लिए, जैसे देश के लिए शहीद होते हैं तो उनको हम मार्टेयर कहते हैं। एक सौ इकसठ में डी वाला ऑप्शन सही है। एक सौ बासठ में देखिए, एक सौ बासठ है, उसमें है fill in the blank with the correct connective, connective चाहिए यहाँ पर। तो ही इज इंटेलिजेंट बट लेकिन ही सिस्टर is डल, उसकी बहन है वो थोड़ी कमजोर है, तो यहाँ पर आना चाहिए ए वाला ऑप्शन।
नेक्स्ट है choose the correct helping verb to complete the sentence. तो principal is a nice person, is ही आएगा इसे जब भी वाक्य आएँगे तो उसमें। Choose the correct alternative in reported speech. He said to his officer let me go home. तो जब let me वाला आए तो उसमें टू आता है कनेक्टिंग के रूप में, तो यहाँ नहीं है। ये रिक्वेस्टेड his officer यानी कि बी वाला ऑप्शन है जो सही आएगा। केवल एक नियम से ही ये प्रश्न है जो सही हो सकता है आपका। एक सौ चौसठ में बी सही है। एक सौ पैंसठ है complete the sentence with the appropriate form of adjective already use in the sentence. तो यहाँ पर हमें Sachin is popular cricket in, तो ऐसा जब भी प्रश्न आता है तो उसमें मोर कभी नहीं आता है, the most आएगा, यानी कि जितने हैं उनमें सबसे वो मोस्ट है। जब भी वो ब्रह्मपुत्र वाला प्रश्न है जो वो रीट वाले विद्यार्थियों के था, तो अभी मैं उदाहरण दूँगा तो आप समझ नहीं पाएँगे, लेकिन ठीक है, चलो इसको क्लियर करना आप। हाँ, ये डिग्री वाला टॉपिक है, ये तो बता ही सकते हैं ना, डिग्री वाला टॉपिक है। जब जैसे ए और बी है, इन दो में तुलना कर रहे हो आप, तब तो आपको ये शब्द है जो यूज करना है मोर वाला, कि more intelligent than his brother, इस तरह से। और जब आप है जो एक बहुत बड़े ग्रुप, मतलब जिसमें बहुत सारे अनाप शनाप लोग बाग हैं, उनमें से अगर किसी को बता रहे हो तो फिर आना चाहिए एस टी वाला, यानी कि ये एस टी वाला का मतलब मोस्ट है, लॉन्गेस्ट है, जो भी है वो मिला के, इसी कारण यहाँ पर the most आएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, next 166, choose from the list below the prefix missing. तो प्रीफिक्स लाना है, मतलब उपसर्ग लाना है, और पॉसिबल इम्पॉसिबल होता है, यानी कि यहाँ पर ए वाला ऑप्शन है जो सही हो जाएगा। Choose the word with the correct spelling, दो आगे प्रश्न करेक्ट स्पेलिंग के, फिर भी बढ़िया है। डिसीजन, डिसीजन की स्पेलिंग चेक करने में आपको समय डिसीजन लेना भारी पड़ गया होगा। डिसीजन की स्पेलिंग होती है D E C I S I O N, यानी बी ऑप्शन इसमें सही रहेगा। 168 है, choose the alternative with means the same as the given keyword stable. अब स्टेबल के लिए क्या यूज करना चाहिए, तो ए प्लेस, हम अस्तबल भी बोलते हैं, अस्तबल शब्द सुना होगा, अगर इससे थोड़ा अगर जाओ तो मिल जाएगा। A place where horses are kept, हाँ तो हिंदी में अस्तबल कहते हैं, और यहाँ भी स्टेबल ही है तो थोड़ा बढ़िया रह गया, याद हो जाएगा आपको। नेक्स्ट है 169 में choose the appropriate tense to complete the sentence, मतलब यहाँ पर आपको जो टेंस वाला प्रश्न पूछा गया है, और यहाँ पर क्या है ही, और देखो वाच कभी होगा नहीं, ये कभी होगा नहीं, और ये ही लीव आ रहा है तो फिर लिविंग आएगा, ये तो वर्ब भी अलग आ गई, तो एक ही ऑप्शन बचा है is leaving for America next year, वो अमेरिका छोड़ रहा है अगले साल, प्लान हो गया फाइनल। 170, 170 में हमसे पूछा गया है अल्टरनेटिव में correct sentence, it is four fourteen year since I, तो कुल मिलाकर यहाँ पर ऐसा जब भी प्रश्न आएगा It is fourteen years since I saw him मतलब चौदह साल हो गए उसको देखे हुए। हाँ अब बात करते हैं हम हिंदी वाले पोर्शन में आ गए हैं और हिंदी के जो तीस क्वेश्चन हैं उनको देख रहे हैं हम। कौन सा शब्द है जो पत्नी का समानार्थी नहीं है? भरता तो बहुत अलग हो जाएगा, बाकी कांता, अर्धांगिनी और भार्या सही। कौन सा शब्द सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है? यहाँ जब भी हम देखेंगे तो शारदा, वाणी, भारती है, पद्मा है, वो है जो किसका है? माँ लक्ष्मी का है। आगे है 173 173 में शुष्क का विलोम पूछा गया है। तो कुल मिलाकर शुष्क शुष्क का मतलब पूरी तरह से वो जो सूखा है तो उल्टा हो जाएगा आर्द्र। नदी शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो ये तो कोयल का देखा, सरिता, तटिनी, तरंगिणी सही है। अनुराग का विलोम होगा, अनुराग का विलोम देखते हैं, विराग मिलेगा हमें, विराग सही है। सुगम का क्या होगा? दुर्गम होगा, विलोम खूब पूछ लिया मतलब। अन्वेषण शब्द का अर्थ क्या है? तो नवीन युक्ति की खोज को क्या कहा जाता है? अन्वेषण कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। आगे है कौन सा शब्द शुद्ध है? अंतर्द्वंद्व, मतलब डी ऑप्शन में सही लिखा हुआ है। और इधर आ जाते हैं वन सेवेंटी नाइन जो क्वेश्चन नंबर है उसमें कौन सा शब्द है जो शुद्ध है? पुरस्कार, ये सही कर लिया होगा आपने। शुद्ध शब्द है संन्यासी, यहाँ डॉट आता है फिर न भी आता है, यानी दो है डबल, तो थोड़ा ध्यान रखना आप। यदि वह नहीं पढ़ेगा तो उसे काम करना पड़ेगा। देखो ये प्रश्न है ना अंतिम रूप से है जो इसके ऊपर डिपेंड हो गया, और जब भी डिपेंड होगा, आश्रित होगा, तो फिर वो हमेशा कौन सा वाक्य रहेगा? मिश्र वाक्य रहेगा। उसके पास पैसे नहीं थे इसलिए वह भूखा ही गया, ये वाक्य कौन सा आएगा? तो 182 है, इसमें उसके पास पैसे नहीं थे इसलिए वह भूखा ही रह गया। तो वाक्य है जो थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि इसलिए आया है, इसीलिए संयुक्त शब्द आएगा। छी छी तुम्हारे हाथ कितने गंदे हैं, तो ये चिन्ह है, इसके आधार पे हम इसको विस्मयादिबोधक कह सकते हैं। बी वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। और पुनर्जन्म शब्द का सही संधि विच्छेद चाहिए यहाँ पर 184 में हमें, और रैक का विसर्ग हुआ है यानी पुनः जन्म सही है, डी वाला ऑप्शन। लघुत्तर, लघुत्तर के लिए आप शब्द कहाँ में लेंगे? लघु प्लस उत्तर, मतलब मात्रा जो छोटी हो जाएगी। जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु कहलाएगा। और 187 है, 187 में पूछा गया है नीति से संबंध रखने वाला, मतलब नैतिक। दंश, दंश यानी होता है डंक, और दंश यानी होता है चुभन, तो यहाँ पर सही हो गया बी वाला ऑप्शन। कृमि, कृमि यानी कीड़ा होता है, कर्म यानी कर्मचारी होता है। अर्चना, अर्चना के लिए जो क्या शब्द यूज करेंगे आप, तो विधि सहित कोई काम करते हैं तो उसको पूजा अर्चना बोलते हैं अपने यहाँ।
सविधि भाव प्रधान सत्कार है, वो आ जाएगा इसमें सी वाला। तू डाल डाल में पात पात। कुल मिला के इस तरह का प्रश्न है जो बहुत सी जगह हम्म, पूछा जाने की संभावना भी रहती है। एक से बढ़कर एक को हम कहते हैं कि डाल डाल में पात पात, मतलब कोई टहनी पे है तो वो पत्तों पत्तों पे है, मतलब भारी है। आगे कुआँ पीछे खाई लोकोक्ति का मतलब क्या है? यानी कि दोनों ओर से उसके जीवन में क्या आ गया है, संकट आ गया है, न तो पीछे जा सकता है ना आगे जा सकता है। और 193 है, इसमें पूछा गया है हमसे उपसर्ग। उपसर्ग है तो अधि प्लस आदेश मतलब डी वाला सही हो जाएगा। निष्कलंक 194 में पूछा गया है, नि श श है उसका विसर्ग हो जाएगा, मतलब निही प्लस कलंक हो जाएगा। सज्जन, सत प्लस जन होता है, यानी कि सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। हरित इमा, इमा आ जाएगा, हरित प्लस इमा। दुखिया, दुखिया, दुख प्लस इया, छोटी की मात्रा है। कान पकड़ना, कान पकड़ना का मतलब होता है गलती स्वीकार करना और बुरा काम न करने की प्रतिज्ञा कर लेना एक तरीके से। बाल की खाल निकालना मुहावरे का अर्थ है तो अनावश्यक बारीकी में जाना, मतलब जिसकी आवश्यकता नहीं है उस चीज पर बात करना। और काली मिर्च विशेषता बता रही है, मतलब एक चीज एक पद है दूसरी की विशेषता बता रहा है तो कर्मधारय उसमें होना चाहिए। तो ये 200 क्वेश्चन अपने स्कोर है जो वैसे बहुत बढ़िया रहने वाला है सबका, शानदार। और मिलान कर लिया होगा। कुछ दो से पाँच क्वेश्चनों में जो थोड़ी सी मिस्टेक हो सकती हैं कुछ जगह, क्योंकि बहुत सी बार जब हमारे सामने जो फैक्ट होते हैं, किताब होती है, वहाँ से हम देखते हैं और कुछ अलग किताबों में अलग भी हो सकता है, तो वो स्क्रीनशॉट लेके या फिर आप प्रश्न का नंबर मुझे भेज देना ताकि उनको एक बार वापस रिव्यू कर सकें हम और एग्जाम में अपने जो वो प्रश्न किसी भी हालत में गलत नहीं हो। और यहाँ तक अगर पूरा आपने ये एनालिसिस देखा है तो फिर बहुत शानदार, धन्यवाद आपका।